नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे झटपट से ये रोल और बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बनेंगे। इसके पहले भी मैंने रोल की recipe दी है जो सबको बहुत ही पसंद आएगी, तो ये recipe भी आपको बहुत पसंद आने वाली है। और इसे बनाने के लिए हमने लिया है एक बाउल और साथ में हमने ली है ये घर की ताज़ी मलाई दो चम्मच। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ इसकी जगह कंडेंस मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मलाई को हमें अच्छे से फेंट लेना है ताकि जो इसके लच्छे टाइप हैं वो घुल जाएं। तो हमने इसे दो, दो मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें डालने वाले हैं पिसी हुई चीनी। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है और चीनी को भी अब हमें अच्छे से इस मलाई में इस तरह से घोल लेना है और चीनी के क्रिस्टल बिल्कुल नहीं रहने चाहिए, नहीं तो जब हम मिठाई खाएंगे तो ये क्रिस्टल मुंह में आएंगे। तो इस तरह से हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से इसे फेंटेंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए और ये इस तरह से एक सॉफ्ट सा ये बन के तैयार होगा। तो इस तरह से हमें चीनी को अच्छे से फेंट लेना है। इसमें हम डाल रहे हैं चार से पाँच इलायची एसेंस। आप इसकी जगह इलायची का पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो जो भी आपके पास हो वो इसमें डाल सकते हैं, या इलायची या इलायची का एसेंस। और बस इसे अच्छे से अब हमें फेंट लेना है। अब हम इसमें डाल देते हैं ड्राई कोकोनट। तो मैंने यहाँ पे आधे कप ड्राई कोकोनट लिया है। अगर आपको ड्राई कोकोनट का फ्लेवर ज़्यादा पसंद नहीं तो आप इसे कम भी यूज कर सकते हैं, यानी इसे कम डाल सकते हैं, दो से तीन चम्मच भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं और इस तरह से अब हाथों से हम इसका एक डो लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है आधे कप ये मिल्क पाउडर। तो कोई भी कंपनी का आप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं और मैंने यहाँ पे एवरीडे का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं और हाथों से इस तरह से कंबाइन कर लेते हैं। हल्के हाथों से हम इसे इस तरह से कंबाइन कर लेना है ताकि जो मिठाई हम बनाएं बहुत ही बढ़िया बने। अगर हम इसे ज़्यादा मसलेंगे तो ये घी छोड़ देगी। अगर आप ऐसा हो, अगर ये घी छोड़ दे तो आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं और फिर मिठाई बना सकते हैं। अब वैसे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। देखें मैंने इसे अच्छे से कंबाइन किया है और ये हाथों में भी नहीं चिपक रहा है।
और बस इसे अच्छे से हमें इस तरह से कंबाइंड कर लेना है। और इसी से आज हम मिठाई बना के तैयार करेंगे और इसके लिए हमें गैस भी नहीं जलानी पड़ेगी। अब हम इसको दो भागों में बांट लेंगे क्योंकि हम दो भाग, दो कलर के रोल बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन वाला थोड़ा कम लिया है, वाइट वाला थोड़ा ज़्यादा लिया है पार्ट। और बस इसे के रोल बनाना शुरू करेंगे। तो पहले हम इसमें ग्रीन फ्रूट कलर डाल देते हैं एक पार्ट में, क्योंकि हम ग्रीन कलर के भी रोल बनाएंगे जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। तो इस तरह से जो भी कलर आपके पास है तो उस कलर से भी आप रोल बना सकते हैं, रेड या ऑरेंज, जो भी आपको कलर अच्छा लगता हो। और बस इसे हाथों से अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद हम इसके रोल बनाना शुरू कर देंगे। बहुत ही ईजिली बढ़िया रोल आप बना लो जाओगे। पहले हम वाइट वाले की एक छोटी लोई लेंगे। रोल अपने हिसाब से छोटे बड़े आप बना सकते हो। और इस तरह से छोटे छोटे लोइयाँ लेके हम इसको इस तरह से रोल कर देंगे। और थोड़ा सा इस तरह से करके हम एक सा कर लेंगे इस तरीके के। और रोल हमारा इस तरह से बन के तैयार हो जाएगा। इसी तरह से हम बाकी के रोल भी बनाएंगे जो बहुत ही इजीली बनकर तैयार होंगे। कोई भी समय नहीं लगेगा इस मिठाई को बनाने के लिए। अगर अचानक से कोई मेहमान आने वाला है तो भी आप इस मिठाई को बना सकते हैं। और झटपट से हम इस मिठाई को बनाकर रख सकते हैं और ये जल्दी ख़राब नहीं होगी। अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो पाँच से छः दिन तक आराम से ये रखी रहेगी। और बस इस तरह से हम सारे रोल बना के तैयार करेंगे। और रोल हमने देखे बना लिए, काफ़ी खूबसूरत से ये रोल बन के तैयार हो गए हैं। देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। आप इनके ऊपर चांदी का बर्क भी लगा सकते हैं या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट लेके इसके ऊपर लगा सकते हैं या फिर ड्राई कोकोनट भी लगा सकते हैं। तो जैसे आपको सजाना पसंद हो सजा सकते हैं इन रोल को आप। और इसी तरह से अब हम ग्रीन वाले भी बना के तैयार करेंगे। तो वाइट वाले तो हमारे बन के तैयार हो गए हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। और इसकी भी अब हम एक छोटी लोई लेकर इसे हाथों से मसल लेंगे और एक सा कर लेंगे और इसका इस तरह से रोल बनाकर तैयार कर देंगे। आप देखें कितनी इजीली ये रोल बन गया है। ना ही हमें काटने की ज़रूरत है, ना ही हमें इसको रखने की। बस इस तरह से बना बना कर हम प्लेट में रखते जाएंगे।
इसी तरह से हम बाकी के रोल भी बना लेते हैं। और रोल जब हमारे बन जाएंगे तो हम इन रोल को फ्रिज में रखेंगे सेट होने के लिए, क्योंकि इन्हें हमें 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखना पड़ेगा ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएं। और अब हम इन्हें फ्रिज में रख देते हैं ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएं। और रोल हमारे बन के तैयार हो गए हैं। देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं, बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम बने हैं। इसे हम तोड़ के दिखा रहे हैं कितने सॉफ्ट और मुलायम बने हैं। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट में भी बताएं कि आज की recipe आपको कैसी लगी है।